हेलो फैमिली, असलाम वालेकूम, कैसे है आप सब, I hope everyone is fine तो हम कर रहे हैं आयत के गिफ्ट की अन्बॉक्सिंग तो चलिए देखते हैं किस-किस ने आयत को क्या-क्या दिया है ये गिफ्ट है जन्नत दिदी और जईर मामू के तरफ से आयत के लिए फ्रॉक वाउ हमने ये आयत को पहना के भी देखा, काफी सुन्दर और प्यारा लग रहा था ठैंक यू सो मच आयत के जहिर नाना इन जन्नत नानी और ये सबसे प्यारा तौफा है अर्मान की तरफ से आयत को ठैंक यू सो मच अर्मान मामा अब ये जो गिफ्ट है वो है रियाज मामू और अबानन्टी की तरफ से और ये भी काफी सुन्दर डंगरी टाइप फ्रॉक जैसा है स्कूर्ट है स्कूर्ट डेनिम का और अंदर टी शेट है ये देखिए इसमें भी कितनी प्यारी लग रही है ना आयत माशाल्ला ठैंक यू सो मच आयत के रियाज नाना और अबाननानी अब ये गिफ्ट है शैजाद मामू और शबनम हुमानी की तरफ से खुबसूरत सा स्कूर्ट एंड टॉप और दो नाइट सूट भी है कॉटन का बहुत ही प्यारा था माशाल्ला ठैंक यू सो मच आयत के शैजाद नाना और शबनम नानी आयत को ना बहुत नींद आई थी इसलिए वो बहुत शिर्चिर्ड कर रही थी हमें ड्रेस भी पहनाने नहीं दे रही थी पर फिर भी हमने उसे पहनाया और थोड़ा सा शूट ले लिया देखिए ये इसका टॉप भी कितना प्यारा लग रहा है और ये गिफ्ट साहिल भीया के तरफ से तो मैंने आपको बता दिया था कि आयत के साहिल मामा ने उसको गोल्ड के इयरिंग्स दिये है ये भी काफी खुबसूरत डिजाइन थी तो ये फ्रॉक है नदीम मामू और मिनाज मुमानी की तरफ से नदीम मामू और मिनाज मुमानी से मैं आप लोगों इंटरिउस करवा चुकी हूँ अली बाग वाले व्लॉग में तो ये फ्रॉक है उनकी तरफ से ये फ्रॉक थोड़ा नेट का था हैवी था इसलिए आयत ये पहने में थोड़ा रो रही थी ये देखिए कितना प्यारा फ्रॉक है और आयत उसमें कितनी प्यारी लग रही है माशाआल्ला और ये जहीर मामू की शांदार कैच को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा और स्किप भी मत कीजिएगा इसमें है पायल और ये पायल भी नदीम मामू और मिनास बुमानी की तरफ से आयत को बर्थडे गिफ्ट है इसकी भी डिजाइन काफी खुबसूरत है थैंक यू सो मच आयत के नदीम नाना और मिनास नानी और ये गिफ्ट है स्नेहा आंपी और विशाल मामू के तरफ से आयत के लिए तो एक्शली वो लोग बर्डे के दिन नहीं आ पाये थे आयत के इसलिए ये शुर्ट हम लोग ने बाद में किया गिफ्ट का वाव इट वाव इट वाज़ वन्डरफुल टॉई और ये जो फ्रॉक है वो भी स्नेहा आंपी और विशाल मामू के तरफ से है आयत के लिए तो चलिए फैमिली आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में तब तक आप सब अपका खयाल रखे और हमें अपनी दुआओं में याद रखे बाइ बाइ अलाफिस